अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn कि pen tool को यूज़ करते हुए illustrator में कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट्स कैसे क्रिएट की जाते हैं। So let's have a look on it. तो illustrator में मेरे सामने इस वक्त दो लोगोज़ ओपन है, एक है जी बैटमैन का और सेकंड है सुपरमैन का। तो pen tool की मदद से इन लोगोज़ को क्रिएट करते हैं। सो, ये एक मुझे बड़ी बेसिक से इमेज मिली इंटरनेट से। सो, अगर आप लोग pen tool अभी यूज़ करना सीख रहे हैं तो यहाँ पे जो डिफरेंट कलर्स हैं, जो डिफरेंट डॉट्स हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगे इसको सीखने के लिए और कॉम्प्लेक्स इमेजेस को क्रिएट करने के लिए। सो, देखते हैं कि ये डॉट्स हमें कैसे हेल्प करते हैं और हम pen tool को यूज़ करते हुए थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स इमेजेस कैसे बना सकते हैं। ठीक है जी, तो मैं pen tool को ले रहा हूँ और यहाँ से आप इसको अपने जो फिल है इसको नन कर लीजिएगा और अपने स्ट्रोक को कोई भी कलर असाइन कर सकते हैं। So let's start with one. मैं टू पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, और थ्री पे क्लिक करता हूँ और ये जिसका हैंडल है इस वक्त जो जिसको मैं कंट्रोल कर रहा हूँ, इसको मैं जाके रिलीज़ करता हूँ फोर के ऊपर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जो एंगल हम क्रिएट करना चाह रहे थे वो एंगल हमारा क्रिएट हो चुका है। ठीक है, इसको मैंने फोर पे रिलीज़ किया। ये अगर आप समझते हैं कि नहीं ये शेप फोर पे जाके सही नहीं क्रिएट हो रही, so you can adjust angles. थोड़ा सा इसको हम यहाँ पे जाके रिलीज़ करते हैं। ठीक है, और मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस कर रहा हूँ और मैं इस हैंडल को पकड़ के फाइव के ऊपर लेकर आता हूँ। ठीक है, क्योंकि हमें जो नेक्स्ट एंगल चाहिए वो इस हैंडल के साथ चाहिए। सो सिक्स के ऊपर आते हैं और यहाँ पे क्लिक करके ड्रैग करते हैं। और ड्रैग ऐसे करना है कि जो इस वक्त हैंडल हमारे कंट्रोल में है इसको हमने रिलीज़ करना है ब्लू पॉइंट के ऊपर, ब्लू कलर के ऊपर। तो आपके सामने जो शेप है वो वैसी ही क्रिएट हो रही है जैसे कि हम एक शेप क्रिएट करना चाहते हैं। सो इस हैंडल को हमने यहाँ पर रिलीज़ किया। इसके बाद हम एट के ऊपर आते हैं और यहाँ पे दोबारा इसको ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि जो हैंडल हमारे कंट्रोल में है इसको नाइन पे आके रिलीज़ करते हैं, जो ब्लू पॉइंट्स हैं। इसके बाद जो येलो पॉइंट्स हैं, अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस करें, इस हैंडल को मूव करें और इस येलो पॉइंट के ऊपर आके रिलीज़ करें और जो नेक्स्ट लाइन बनेगी वो इस हैंडल के अकॉर्डिंगली बनेगी। सो इलेवन से इसको स्ट्रेच करते हैं और ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि जो हैंडल हमारे कंट्रोल में है उसको हम ट्वेल्व पे रिलीज़ करते हैं।
ठीक है, आगे देखते हैं कि येलो पॉइंट तो नहीं है, तो हमें इसी हैंडल के साथ एक और एंगल चाहिए। सो 13 पे आके अपनी इस हैंडल को ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि 14 पे आके रिलीज़ करते हैं। ठीक है, और ऑल्ट प्रेस करके इसको येलो पे मूव कर लेते हैं। दोबारा 16 पे आते हैं, इसको ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि 17 पे आके रिलीज़ करते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि लाइन थोड़ी यहाँ पे सही क्रिएट हो रही है, so we can release it here. और इसके बाद हम 18 पे आके अपनी लाइन को कंप्लीट कर लेते हैं। ठीक है जी। सो आप लोग मज़ीद बेहतर लाइंस क्रिएट कर सकते हैं। सो यहाँ पे ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और इसको 29 पे आके मूव करते हैं। सो 24 पे, 21 पे इसको ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि 22 पे इसको रिलीज़ करते हैं और ऑल्ट प्रेस करके इसको यहाँ पे मूव कर लेते हैं। और इसके बाद 24 पे आके ऐसे स्ट्रेच करते हैं कि 25 पे आके रिलीज़ करते हैं। So now we have actually completed half of the shape. So इसके बाद हमें क्योंकि अब ये हैंडल नहीं चाहिए तो मैं वापस इस पॉइंट पे आके क्लिक कर रहा हूँ तो वो हैंडल मेरा गायब हो गया और मैं वापस अपने इनिशियल पॉइंट पे आके इस पे क्लिक कर लेता हूँ। ठीक है जी। सो हमारे पास जो हाफ है वो हमने क्रिएट कर लिया और जो बाकी हाफ है वो बिल्कुल सेम है। तो इस शेप को हम लोग रिफ्लेक्ट कर लेते हैं। इसको मैं साइड पे ले आता हूँ, इसको हम लोग इसका फिल असाइन कर लेते हैं। ठीक है, और इसके बाद मैं इस शेप पे क्लिक कर रहा हूँ, राइट क्लिक, ट्रांसफॉर्म में जाके यहाँ से हम इसको रिफ्लेक्ट करते हैं। सो मैंने रिफ्लेक्ट पे क्लिक किया, हमें वर्टिकल रिफ्लेक्शन इसकी चाहिए। ठीक है, इसका प्रीव्यू कर लेते हैं, बिल्कुल ठीक है। सो हम इसकी कॉपी जनरेट कर लेते हैं। ठीक है, और इसको मैं मूव करके यहाँ पे प्लेस कर लेता हूँ। दोनों की सिलेक्शन करते हैं और इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को साइड पे ले आते हैं। So this is how you can create complex images. इसके बाद हम नीचे वाले लोगों के ऊपर आते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही आप लोग pen tool की मदद से अपनी शेप्स को क्रिएट कर सकते हैं और येलो पॉइंट्स के ऊपर आप लोग रिलीज़ करेंगे अपने हैंडल को, मूव करेंगे और 4 पे ब्लू पॉइंट्स के ऊपर उसको स्ट्रेच करेंगे। अ, यहाँ पे अगर आप लोग गौर से देखें तो आपको मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स नज़र आ रहे हैं। सो ये वाला ऑब्जेक्ट अलग से बनाया गया है इसके बाद इसको क्लोज़ कर दिया गया और उसके बाद ये वाला ऑब्जेक्ट अलग से क्रिएट किया गया है, ये वाला ऑब्जेक्ट अलग से क्रिएट किया गया है। सो यहाँ पे आपको सबके जो पॉइंट्स नंबर वन है वो आपको नज़र आ रहे हैं कि from where you have to start. So इस ऑब्जेक्ट को आप लोग वन से स्टार्ट करेंगे, इसको वापस वन पे ला के फिनिश करेंगे। इसके बाद इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इसको यहाँ से ड्रॉ करते हुए यहाँ पे लाके फिनिश करेंगे। इसके बाद आप इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इसको कुछ इस तरह से फिनिश करेंगे और बिल्कुल ऐसे ही इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इसको ऐसे फिनिश करेंगे। ठीक है जी। इसके बाद हम लोग एक और इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं कि ये दो ऑब्जेक्ट्स हैं, इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को हमने एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए हम लोग अपनी लेफ़्ट जो टूल बॉक्स है यहाँ से शेप बिल्डर टूल एक यूज़ करेंगे। तो आपको कुछ शेप बिल्डर टूल इस तरह से नज़र आएगा, देयर इज़ एन एरो और उसके साथ आपको दो सर्कल्स नज़र आ रहे हैं विद अ लाइन, डॉटेड लाइन। तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। पहले हम अपने दोनों ऑब्जेक्ट्स की सिलेक्शन कर लेते हैं। इसके बाद मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। क्योंकि मैंने इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को आपस में मिलाना है, इसको एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है, तो मैं एक साइड से क्लिक कर रहा हूँ और इसको ड्रैग करके दूसरी साइड पे रिलीज़ कर रहा हूँ। ठीक है, सो अब ये हमारा एक ऑब्जेक्ट बन चुका है और आप इसको एक ही कलर असाइन करेंगे और एक ही क्लिक से इसको मूव कर सकते हैं। So this is how you can create complex images using a pen tool. और अगर आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं और उनको आपस में मर्ज करना चाहते हैं, so you can merge two objects using a shape builder tool. So let's do an experiment with this logo और इसके अलावा और भी इंटरेस्टिंग ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करने की कोशिश करें। गूगल पे जाएं, वहाँ से जाके मुख्तलिफ इमेजेस को डाउनलोड करें और pen tool की मदद से उनको क्रिएट करने की कोशिश करें। So see you in the next lesson. Thank you so much.